हेलो एवरीवन, आई होप आप सभी का bstc एग्जाम 2020 का पेपर काफ़ी अच्छा गया होगा। हम बात करेंगे आंसर की की, तो आप सभी देख लीजिए कि कौन-कौन सा आंसर आपका सही है और कौन सा गलत है। 51 में जो है ऑप्शन नंबर बी रहेगा, यानी कि आबू के परमार वैभवशाली कलात्मक नगरी चंद्रावती पर 11वीं एवं 12वीं शताब्दी में किस वंश के शासकों का शासन रहा है? आबू के परमार। क्षेत्रपाल राजस्थान की संस्कृति का एक महत्वपूर्ण पहलू पूजा जाता है ग्राम देवता के रूप में। ठीक है, 52 में जो रहेगा वो है ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र तत्व वाद्य नहीं है? उसमें रहेगा अलगोजा। अलगोजा जो है वाद्य यंत्र तत्व वाद्य नहीं है। राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है? सबसे छोटा जिला जो है वो है धौलपुर। धौलपुर सबसे छोटा जिला है, जैसलमेर सबसे बड़ा जिला। राजस्थान में विद्यालय एवं व्यापक शिक्षा योजना निर्माण, क्रियान्वयन व मूल्यांकन के लिए सर्वोच्च शैक्षिक संगठन है। इसमें जो है थोड़ा सा कंफ्यूजन रहा है, इसमें आई होप ये ऑप्शन नंबर 1 यानी कि ए सही रहेगा। R S C E R T Udaipur, यही हमारे जो है शिक्षा के लिए मटेरियल तैयार करती है, शिक्षा निर्माण जो है उसके बारे में डिसाइड करती है, निर्णय करती है और उस पर क्रियान्वयन करती है। कोटा के किस शासक के काल को कोटा स्कूल की चित्रशैली का उत्कृष्ट काल माना जाता है? इसमें जो रहेगा उमेश सिंह आंसर रहेगा, महाराजा उमेश सिंह। 57 की बात की जाए, जयपुर के महाराजा सवाई जयसिंह ने किन स्थलों पर वेधशालाओं का निर्माण कराया? कुछ जगह थी जिसमें आपको बता दूं, जयपुर, वाराणसी, उज्जैन, मथुरा, दिल्ली। जयपुर, वाराणसी, उज्जैन, मथुरा, दिल्ली, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर रहेगा। इलाहाबाद नहीं था, बूंदी भी नहीं था, झांसी भी नहीं था, तो इसका मतलब ऑप्शन बी आंसर सही है। भारतीय संसद में राजस्थान के किस, कितने सदस्य चुने जाते हैं? भारतीय संसद में राजस्थान से कितने सदस्य चुने जाते हैं? वो है 35, क्योंकि 25 तो है लोकसभा और 10 है राज्यसभा। तो यहाँ पर भारतीय संसद की बात हो रही है, तो इसमें जो आंसर रहेगा वो है 35। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र रहा था, इसमें रहेगा ऑप्शन नंबर डी यानी नसीराबाद। बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली राजस्थान की नदियों का सही युग्म निम्न में से कौन सा है? 60 में जो आंसर रहेगा काली सिंध व गंभीरी, यानी कि डी ऑप्शन। फलकूबाई संबंधित हैं, फलकूबाई संबंधित हैं चरी नृत्य से। फलकूबाई जो है वो चरी नृत्य से संबंधित हैं, ऑप्शन नंबर बी आंसर रहेगा। कीर्ति एवं विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? कीर्ति और विजय स्तंभ जो है चित्तौड़गढ़ में स्थित है। शहीद भील बालिका कालीबाई निम्न में से किस स्थान से संबंधित हैं?
ये जो है इसमें ऑप्शन नंबर ए आंसर रहेगा, यानी कि रास्तापाल से उनका संबंध आता है। राजस्थान में इस वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार 1000 पुरुषों के मुकाबले में स्त्रियों की संख्या का लिंगानुपात 928 है। ऑप्शन नंबर बी। बोराट का पठार राजस्थान के किन जिलों में फैला हुआ है? वह है उदयपुर और राजसमंद। ऑप्शन नंबर ए। जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में निम्नलिखित जिलों में जोड़े में कम साक्षरता दर है। इसमें जो आंसर रहेगा वो रहेगा झालोर और सिरोही में, यानी कि सी ऑप्शन इसमें रहेगा। घग्गर नदी के किनारे बसा नगर कौन सा है? घग्गर नदी के किनारे जो है हनुमानगढ़ बसा हुआ है। 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान जिले की किस जिले की सर्वाधिक साक्षरता दर है? इसमें जो है बी रहेगा, यानी कि कोटा की जो है सर्वाधिक साक्षरता दर है। 69 मांगणियार एवं लंगा लोक कल, कलाकारों को प्रख्यात करने का श्रेय ये दिया जाता है। इसमें जो आंसर रहेगा Komal Kothari, option number A. किस लोक देवता की पत्नी उनकी मृत्यु के बाद सती हो गई थी? काफी इंपॉर्टेंट सवाल है। इसमें जो आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि तेजाजी। राजस्थान की किन में से कौन सी फसल मावठ से लाभान्वित नहीं होती है? गेहूं, सरसों, चना। आपको पता है कि तीनों रबी की फसल होती है, तो इसमें जो रहेगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि कपास। जला गीत स्त्रियों द्वारा कब गाया जाता है? जला गीत ये वर की बारात को देखने, यानी कि option number C, option number C इसमें रहेगा। राजस्थान का मंडावा कस्बा पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र है। मंडावा ये जो है चित्रित हवेलियों एवं भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है। शेखावाटी की गुलिस्ता की पांडुलिपि को चित्रित करने वाले बलदेव राजपुताना की चित्रशैली संबंधित थे। 74 इसमें जो आंसर रहेगा अलवर बी। भारतीय प्राचीन लिपि माला के लेखक कौन हैं? भारतीय प्राचीन लिपि माला के लेखक हैं गौरीशंकर ओझा, गौरीशंकर हीराचंद ओझा। ये तो बात कर ली हमने 25 सवाल जो है राजस्थान जीके के। आगे नेक्स्ट वीडियो यानी कि पार्ट टू में हम बात करेंगे छिहत्तर से लेकर सौ, तो आप नेक्स्ट वीडियो भी जरूर देखें। Thank you very much.